उत्तराखंड में पंचायत का कार्यकाल जुलाई महीने में खत्म हो गया है, लेकिन चुनाव की सुगबुगाहट नहीं होती देख हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई। राज्य चुनाव आयोग के पंचायत चुनाव में देरी करने के खिलाफ दायर जनहित याचिका पर कोर्ट ने फैसला सुनाया है। हाईकोर्ट ने 30 नवंबर तक त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव कराने का आदेश दिया है। हालाँकि इन पंचायतों में प्रशासक तो बैठेंगे, लेकिन उनकी वित्तीय और प्रशासनिक शक्तियाँ सीज रहेंगी। दरअसल 15 जुलाई को पंचायतों का कार्यकाल समाप्त होने के बाद चुनाव नहीं कराए जाने के खिलाफ जनहित याचिका दायर की गई थी। कोर्ट ने राज्य सरकार और राज्य निर्वाचन आयोग से जवाब देने को कहा था। दोनों पक्षकारों ने कोर्ट को बताया कि नए एक्ट के आने से चुनाव में देरी हो रही है। राज्य सरकार और राज्य चुनाव ने कहा कि नए चुनाव कराने के लिए चार महीने का समय चाहिए। इस मांग को मुख्य न्यायाधीश रमेश रंगनाथन और न्यायमूर्ति आलोक कुमार वर्मा की खंडपीठ ने मान लिया। डबल बेंच ने आगामी 30 नवंबर तक त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव संपन्न कराने का आदेश दिया है।
पंचायतों का कार्यकाल पंद्रह जुलाई को समाप्त हो गया था। चुनाव समय पर संपन्न न कराने के कारण एक जनहित याचिका दायर हुई थी, जिसमें माननीय न्यायालय ने राज्य सरकार और राज्य निर्वाचन आयोग से जवाब मांगा था। दोनों पक्षकारों ने अपना जवाब माननीय न्यायालय के सामने प्रस्तुत किया और माननीय न्यायालय को अवगत कराया कि इस बीच नया एक्ट आ गया है और इस कारण से हम समय पर चुनाव संपन्न नहीं करा पाए और पूरे चुनाव को संपन्न करने के लिए हमें लगभग 120 दिन का समय चाहिए, चार महीने का। तो आज माननीय न्यायालय ने उस जनहित याचिका को अंतिम रूप से निस्तारित कर दिया है और राज्य सरकार और निर्वाचन आयोग को कहा है कि आप 30 नवंबर तक चुनाव, पूरे पंचायतों का चुनाव संपन्न कराना सुनिश्चित करें। प्रशासकों की नियुक्ति से संबंधित मामला भी उसमें था, तो माननीय न्यायालय ने कहा कि प्रशासक अपना काम देखेंगे, लेकिन वो प्रशासनिक और वित्तीय निर्णय नहीं लेंगे।
ग्राम स्वराज के लिए पंचायतों का समय पर चुनाव जरूरी है। कोर्ट के आदेश का पालन करते हुए राज्य चुनाव आयोग और रावत सरकार को नवंबर तक चुनाव करा लेना चाहिए। पंजाब केसरी टीवी के लिए Nanital से भूपेंद्र रावत की रिपोर्ट।